Hello friends, welcome back to our channel Explainer Angel. Friends, आज मैं इस ड्रामे के LAST PART का एक्सप्लेनेशन करने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक इसके पिछले पार्ट्स को नहीं देखा तो जल्दी से जाएं उन पार्ट्स को देखें, फिर इस पार्ट को शुरू करें, क्योंकि कहानी बहुत शानदार होने वाली है। तो चलिए बिना देर किए आपको लेकर चलते हैं एक्सप्लेनेशन की तरफ। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आपको ऐसी दमदार कहानियां टाइम से मिलती रहें। कहानी वहां से शुरू होती है जहां से पार्ट सेवन का एंड हुआ था। हम देखते हैं जू को जो कि जियामी से लड़ रहा होता है और तभी हमें पता चलता है कि जियामी सूची का चाचा है और जू जियामी का वैसा वाला सन है जैसे कि जू की माँ ने जो पहले शादी की थी तब वहां वाला जो बच्चा हुआ था वो जू ही था। और जू के फादर के मरने के बाद जू की माँ सूची के अंकल से शादी करके दहेज में जू को अपने साथ ले आई थी। और जियामी इतना कमीना बंदा था कि जू की माँ को भी मार डाला था, इसीलिए वो इतने दिन शहर से बाहर चला गया था। लेकिन अब जब दोबारा यहाँ पर आता है तब वो फिर से शैतानी प्लान के तहत दादा को भी मार डालता है। और अब दादा के मरने के बाद सारी प्रॉपर्टी और बिजनेस का मालिक खुद बनना चाह रहा होता है, इसीलिए वो सूची को फंसाने की बात भी कर रहा होता है। ये बात जू को काफी बुरी लगती है, वो उसको मना करता है, जिसके बाद जियामी नेक्स्ट डे मीटिंग में सूची को अपने सामने बुलाता है। इसी बीच जाते वक्त जियामी जू से ये भी कहता है कि तुमने बिना हमसे पूछे एक तलाकशुदा लेडी के साथ कैसे शादी करने का फैसला लिया, सिर्फ पैसे के लिए ही तो लिया है। अगर मैंने पैसे के लिए अपने बाप को मार डाला तो क्या गलत किया। ये कहते हुए वो जाने लगता है कि चलो फिर कल मिलते हैं हम मीटिंग में, और याद रखना कि अगर कल सूची नहीं आई तब उसे कोई भी बचा नहीं पाएगा। इधर सूची अपने के डेविल रूप को याद करके रोए जा रही थी, तभी उसके पास जू आता है। अब जू का सहारा पाकर वो बेहोश होकर गिरने लगती है और जू उसे संभाल लेता है। तभी हम ली को देखते हैं जो कि पीली लिपस्टिक लगाकर एकदम गंदा सा दिख रहा होता है। वो खुद को संभालने के हालात में नहीं होता और सूची को संभालने की बात फोन पर लंबी लंबी किए जा रहा था। इधर सूची बेड पर बीमार लेटी होती है और जू उसको अनार का जूस पिला रहा होता है, जिससे कि उसकी कमजोरी खत्म हो सके और वो चाचा की मीटिंग में जाकर उनको गंजा टकला कर सके। सूची जूस का एक घूंट लेकर जू को देख रही होती है और कहती है कि तुम कितने अच्छे हो, तुमने तो हमारी कमजोरी को समझते हुए अनार का जूस भी ले आया। मैं अब तुमसे नकली शादी नहीं बल्कि असली शादी करूंगी। ये सुनकर जू कहता है कि बस भी करो वरना मुझे शर्म आने लगेगी। अब जू सूची से मुद्दे की बात पर आता है। ये कहता है कि हमको पता चल गया है कि जियामी ने ही दादा को जहर में इंजेक्शन लगाकर मार डाला था और उन्होंने डॉक्टर से पहले ही सेटिंग करके रखी हुई थी, लेकिन मैं उसको उसके मकसद में कामयाब नहीं होने दूंगा। तुम जूस पीती रहो और मैं एविडेंस लेकर आता हूँ। ये कहकर जू यहाँ से चला जाता है।
सूची मजे लेकर जूस को पी रही होती है, लेकिन वो थोड़ा टेंशन में होती है। तभी हिलते डुलते गंभीर कमजोरी के हालात में ले उसके पास पहुंच जाता है। उसे देखकर सूची हाय मेरे लिए कहकर उसके गले में लग जाती है। फिर रो रो कर उसे बताने लगती है कि उसे तो उसके अपनों ने ही लूट लिया, तो गैरों की शिकायत भला क्या करना। ये कहकर वो जियामी की एक एक हरकतें बताने लगती है, जिस पर वो कमजोर ली, जिसे डॉक्टर ने भी डिस्चार्ज नहीं किया था, एक तरह से हॉस्पिटल से भागा हुआ वो रोगी होता है। अब वो रोगी यानी कि ली कहता है, सूची मैं आ गया हूँ, सबसे लड़कर मैं तुम्हें तुम्हारी मुश्किलों से निकाल दूंगा और तुम पर आंच भी नहीं आने दूंगा। ये कहकर वो यहाँ से चला जाता है। वो अभी ही जियामी का बैंड बजाएगा। इस तरह उसके जाने के बाद सूची अकेले बैठकर अपने हालात पर रो रही होती है। इधर जियामी को दिखाया जाता है जो कि ऐलान करता है कि आज कंपनी के ऑनर को चेंज किया जाएगा और वो इस वक्त कोर्ट में होता है और बहुत सारे वकील भी वहां पर होते हैं जो कि सूची का इंतजार कर रहे होते हैं। तभी जियामी का एक लाइव वीडियो सूची देखती है। उसे जियामी की यह चालाकी बहुत ही बुरी लगती है। इस तरह अपने अंकल की इस बेईमानी को देखकर वो और भी बीमार हो जाती है। तभी उसके पास जू आता है। सूची उससे ठीक से बात भी नहीं करती, कहती है कि उसे आराम करना है, लेकिन जू उसकी इस बात को इग्नोर करते हुए दोबारा से उससे बात करने की कोशिश करता है। लेकिन जब सूची कुछ बोलती नहीं तब वो निराश होकर यहाँ से चला जाता है और उसके जाते ही ली एक बॉक्स लेकर यहाँ पर आ जाता है, जिसे सूची एक गिफ्ट समझती है, लेकिन वो गिफ्ट नहीं होता बल्कि वो जियामी के काले करतूतों को पेनड्राइव में भरकर लाया होता है, जिसे सुनकर सूची बड़ी ही खुश होती है। इधर जियामी को सब कह रहे होते हैं कि वक्त निकला जा रहा है और सूची अभी तक आई क्यों नहीं। इस मोटे जियामी को ऑनर के रूप में देखना भी पसंद नहीं कर रहे थे, लेकिन बस वो कुछ बोल नहीं पा रहे होते। ये सोच करके बड़े-बड़े लोग और बड़ी-बड़ी बातें, इसमें हम छोटे लोग बोलकर अपने फुट पर एक्स क्यों मारें, क्योंकि काम तो उन लोगों को जियामी के साथ भी करना है। कहने का मतलब है कि कुछ सूची के साथ थे और कुछ जियामी के साथ थे। तभी कॉन्फ्रेंस का वक्त एकदम खत्म होने लगता है। ये देखकर चाचा जी स्टेज पर आ जाते हैं। जैसे ही वो अपने सामने बैठे लोगों से कहते हैं, इधर देखें जरा, कि तभी सूची के सस्ते सैंडल की खटखट चाचा के माइंड में टन-टन की आवाज करती है। अब वो चाचा लोगों को ना देखकर बल्कि सूची को देखने लगते हैं। सूची ली के साथ होती है। ली ने जैसा कहा था वो सेम वैसा ही करता है। चाचा जियामी को सबके सामने जलील कर देता है। साथ ही दादा के मौत के वक्त का वीडियो भी वो सबको दिखा देता है।
जिसमें चाचा जी दादा को जहर वाला इंजेक्शन लगाते हुए हमें नजर आते हैं। इस तरह और भी लोग उनके काले कारनामे को वीडियो के थ्रू जान जाते हैं, जिसके बाद चचा जियामी को पुलिस हथकड़ी लगाकर कहती है कि चचा ससुराल चलो, वहीं पर आपको इज्जत से 20 साल की सजा दी जाएगी। इस तरह चचा जियामी अंदर ही अंदर शर्माते हैं और बाहर से मुस्कुरा रहे होते हैं, जिससे कि उनको देखने वालों को ये समझ आए कि वो डरे नहीं हैं। इस तरह विलन चचा का टाटा बाय बाय हो जाता है।
अब उनको जब पुलिस लेकर जाने लगती है तभी यहाँ पर जू आ जाता है और जू अपने फादर से कह देता है कि आज मैंने अपनी मदर के मरने का बदला आपसे ले लिया, आपने ही मेरी माँ को मारा था और आज मैंने आपको इसीलिए फंसा दिया। ये सुनकर वो कहते हैं कि तुम बहुत बुरे हो, अपने ही फादर को तुमने जेल भेज दिया, मैं तो कातिल था लेकिन तुम तो पापी हो। ये कहते हुए वो जाने लगते हैं और जो मुस्कुराकर ली के पास जाता है। ली से कहता है कि मैं तो चला, लेकिन तुम इसका हमेशा ख्याल रखना।
अब सूची मुस्कुराते हुए ली को देखने लगती है और मन ही मन ये सोच रही होती है कि ली तुम तो जू से भी ज्यादा अच्छे हो, अब तो जू को गोली मारो, शादी तो मैं तुमसे ही करूंगी। तभी ली फ्लैशबैक में जाता है, तब हमें पता चलता है कि जू हॉस्पिटल में ही ली से मिल लेता है और कहता है उसे यानी जू को तगड़ा वाला कैंसर है, जिसकी वजह से यमराज हर रोज जू के ख्वाब में आकर उसे बुला रहे हैं। अब वो कब अपने साथ उसे लेकर उड़ जाएं ये तो उसे भी पता नहीं है, इसलिए वो ली से कहता है कि मैं हमारी सूची को तुम्हें देकर यहाँ से हमेशा के लिए जा रहा हूँ और तुम उसका ख्याल रखना।
साथ ही चाचा की वीडियो वाली पेन ड्राइव भी जू ली को देता है, यानी कि यह एविडेंस ली ने नहीं बल्कि जू ने इकट्ठे किए होते हैं।
जिसके बाद ली रोते हुए कहता है कि भाई वो मेरी ही थी और मेरी ही है और हमेशा मेरी ही रहेगी, तुम उसकी फिक्र करना छोड़ दो और जाकर मरने की तैयारी करो। इस तरह जू हमेशा के लिए इनकी जिंदगी से चला जाता है और ली प्रेजेंट में आ जाता है और सूची को गले लगा लेता है। इस तरह ये पुराने हस्बैंड वाइफ फिर से ताज़ी शादी करके नए नवीले कपल बन जाते हैं और जू मर जाता है। सूची मुस्कुराते हुए जू की फोटो देख रही होती है और ली सूची से कह रहा होता है कि तुम मेरी दुनिया की सबसे बेहतरीन वाइफ हो और मैं तुम्हें हमेशा ही प्रोटेक्ट करूंगा। इसी के साथ इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग हो जाती है। तो फ्रेंड्स, ये drama आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।